हाई गाईश टाफिक खल्दडी मैं आप लोगों का स्वागत करता हूँ आप लोग है दिनेश चोधरी के साथ दोस्तों मैं आज इसमें बात करूंगा आप लोगों के पानी पीने की सही तरीके के बारे में अक्सर पानी हर कोई पीता है हर कोई इंसान पीता है दोस्तों क्या सही तरीका है और पानी को उस सही तरीके से पीने के क्या लाब होते हैं दोस्तों क्या फा optimistic में ये इसको क्या प्लेट के सामने क्या आएगा आएए इसी rendre पर आप면ड करते हैं कि जब भी इनसान पानी पिता और जब भी हमको प्यास लगती है या हम कभी दिन में पीते हैं रात में पीते हैं रात को कोई कोई आधी रात को पीता है बारा बज़े दो बज़े एक बज़े मतलब जब भी उसकी आखे खुलती है पिता अच्छी बात है पानी पीना सहथ के लिए बहुत अच्छी बात है पानी पीना चाहिए अधीक मात्रा में पानी पीना चाहिए अगर स्वस्थ रहने के लिए और एक बात मैं बता देता हूं आपको अगर स्वस्थ मनुष्थ है और स्वस्थ रहने के लिए उसको कम से कम कम से कम उसको दिन में 6-7 लीटर पानी प आप लोगों को आप लोग वीडियो को इंड तक देखिएगा बहुत अच्छी जानकारी मिलने वाली है आप लोगों को टाफी के माध्यम से दिनेश चोधरी के साथ आप जुड़े रहिएगा तो इसी में आप लोगों को बात बताओंगा दोस्तों पानी पीने का सही तरीका क्या है और कब पीना चाहिए किस तरीके से कब कितना काम करेगा जो पानी हम दिन में साथ लीटर पीते वही पानी अगर हम एक बार मैं यह नहीं कहता हूं आप दिन में पानी मत पीजिए बिल्कुल पीजिए बेहत पीजिए 24 घंटे में आप अगर आपको होग आए तो दिल्ड बहुत बढ़ी आएगा आप लोगों के सामने तो मैं यही बताओंगा दोस्तों इस वीडियो को कि आप लोगों को किस तरीके से कव्यूच करना है क्या करना है दोस्तों पानी पीना सहत के लिए बहुत ही जरूरी है दोस्तों कभी-कभी अक्सर ऐसा होता जाए कि पानी पीनना पीने की ओजा से सरीर में बहुत सारी परिसानिया आती है और खून की कमी होती है पानी पीना एक जान लीजिए जब भी पानी पीते हैं पानी पीने से दोस्तों सरीर में खून बनता है यह हकीकत है आप लोगों को भी मालूम होगा पानी से सरीर में खून बनत करता हूं कि पानी पिने का सही तरीका क्या होना चाहिए तो पानी पिने का सही तरीका यह है दोस्तों सुबह में अब आप लोग ध्यान दीजिएगा दोस्तों कि सुबह में पानी पिने का सही तरीका किस तरीके से क्या फार्मूला है इसका तो आपको क्या करना होगा दोस्तो के बाद आपको करना क्या होगा दोस्तों खाली पेट गुंगुना पानी लेना होगा अगर आप ऐसा करते हैं तो ध्यान दीजिएगा अगर आप मुटापे से जूज रहे हैं दोस्तों मुटापे से जूज रहे हैं तो आप खाली पेट एक गलास गुंगुना पानी जरूर पी लीजिए घाली पेट गुनगुना पानी जरूर पी लीजिए अगर आप मुटापे से नहीं जूज रहे हैं आपको हिल्थी होना है आपको पावर्फुल बनना है स्वास्ताप का सही मिन्टेन होना चाहिए तो इसके लिए आपको यह करना होगा दोस्तों आप सुबह में आप सुबह में खाली पेट एक गलास पानी पी लीजिए आपको पानी पीरेत अगर आप मुटापे के लिए कर रहे हैं दोस्तों तो उसके लिए आपको करना यह और गौनगुना पानी नहीं पीना होगा आपको सिर्फ स्वास्त के लिए एक साधा पानी पीना होला उसमें कुछ भी नहीं मिलाना है कुछ भी नहीं मिलाना है दोस्तências साधा पानी आपको पीना है और आप मुटापे से परिसान है तो आपको गणँगुना पानी पीना होगा यही बहुत अच्छा इसका रिजल्ट है दोस्तों आपको यही करना होगा और रात को सोते समय जब भी आप खाना खाली हो खाना खाने के तस-पंदरा-बीस दिद बात आप एक गलास पानी पी को ऐंडे आप नितकती नहीं किजीए दोस्तों आप देखेंगे कि खुद सकारे वटता क्या होता आज रिजाल्त करता हुं भासका लाइक